दिल्ली से सटे फरीदाबाद में एक आर्मी से बगोडे ने फरीदाबाद के सेक्टर 15 स्थित कैंडरा बैंक में अपने कुछ साथियों के साथ मिलकर हत्यार के बल पर बीते 22 दिसंबर को लूट की वारदात को अंजाम दिया था जिसमें आरोपियों ने एक लाग 84 हजार की लूट को अंजाम दिया था जिसमें कारवाई करते हुए लूट की वारदात को अंजाम देने वाले आर्मी से बगोडे सही तीन आरोपियों को क्राइम सेक्टर 30 की टीम ने गिरफतार कर लिया है। पुलिस की गिरफत में दिखाई दे रहे ये वही आरोपी है जिने क्राइम ब्राँच की टीम ने गिरफतार करने में काम्याबी हासिल की है। वही डीसीपी क्राइम नरेंदर का अधियान ने जानकारी देते हुए बताया कि तीनों आरोपी पलवल के रहने वाले हैं। बदमाशों ने बैंक में लूट पार्ट करने से पहले कई दिन तक बैंक की रेकी की थी और उसके बाद बैंक में लूट पार्ट को अंजाम और इस वारदात को अंजाम देने के बाद तीनों आरोपी किसी बड़ी वारदात को अंजाम देने की फिराख में थे। तीनों ही आरोपी हाई ओ एजूकेशन के हैं। पुलिस ने आरोपियों के पास से लूट की वारदात में परियोग होने वाली मोटर साइकिल पिस्टल को बरामत कर लिया है, अभी तक, बैंक से लूटी गई राशी को रिकवर नहीं कर पाई है, जिसके लिए, पोलिस ने तीनों आरोप्यों को रिमार्ड पर लिया है, डिसिपी ने कहा कि तीनों ही, आरोप्यों ने पहली बार इस वारदात को अंजाम दिया था इस से पहले इन पर कोई भी मुकदमा दर्ज नहीं है पुलिस आरोपियो से अब बैंक से लूट की गई राशी रिकवर करेगी वहीं लूट के आरोपियो को गिरफतार करने वाली टीम के सदस्यों को 25 हजार का इनाम देकर फरीदाबाद पुलिस कमिशनर की तरब से सम्मानित किया गया है 22 दिसंबर को करीम एक बज़े सेक्टर पंदरा की मार्केट में कैनरा बैंक में एक लाज़ासी जार रुपे की लूट होई थी तीन नकाब पोस्ट बंदे थे जो मोट साइकल पे आये और चन्द मिंट में ही लूट करके वहां से फरार हो गए जो कैसियर था उसको पिस्टल दिखाया गया था और जो एक दो मुलाजम थे उनको विचाकू की नोख पे ये लूट को अन्जाम दिया गया था इसमें हमारे सिपी साब शिरी विकासरोडा जी ने चार-पांस टीमें लगाई थी और इंस्पेक्टर वीमल की टीम ने इसको कामियावी हांसिल करते हुए आज तीन बंदों को राउंड अप किया है और सिपी साब ने पूरी टीम को समानित किया है जिनको 25,000 रुपे आज अज़न ने नाम दिया टीम को यह सिर्प क्या अहंस यह इनका बैक्ड़ॉड के क्या नाम वगड़ा है एक योगेस है एक सोनु है और एक राहूल है राहूल खान यह तिन्नों पलवल के रहने वाले हैं और इन्होंने दो तीन दिन पहले बैंकी रेकी की और रेकी करने के बाद ही ये वारदात को अंजाम दिया है पहले कोई मामला दर्ज नहीं है लेकिन अब ये इस वारदात के अंदर जैसे इन्होंने कामिया भी आंसिल कर ली थी उसके बाद इन्होंने बड़ी वारदात को अंजाम देना था तो कि ये प टेक में है एक बच्चा तो और बाकी पड़े लिखें हैं तिनों पड़े लिखें हैं सर हत्यार कहां से लाए थे यह पिस्टल बता रहे हैं यह अभी पुलिस इमांड के उपर है मारे जो भी होगा वो आपको बता जिया जाएगा जी और सर लूट के कैस जो लूटा था वो बरामद हो गया है अभी लूट का जो कैस था वो बरामद नहीं हुआ है पांस दिन का पुलिस इमांड लेंगे जो अथियार थे चाकू पिस्टल और मोटर साइगल जो वारदात में इस्तेमाल किये गए थे वो बरामद हो चुके है फरीदाबाद पुलिस को सर बहुत प्रथम तहलका के लिए फरीदाबाद से सुनिल चौधरी की रिपोर्ट